हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सर्थ दोस्तों यूं तो गुलाब एक पमनेंट पोधा होने के साथ साथ एक ऐसा पोधा है जो कि साल के 12 महीने 300 पैसर दिन फूलों को खिलाता है लेकिन सीजन यानि के रितू के हिसाफ से इस पोधे की जो देगवाल है केर है वो हर एक सीजन की अ अगल की इप एच्य होगी इससे में आप लोग मेरे इन घुलाब के अगलीय Çao कैसमीरियोका देशी कम्स बिटेल में step by step आप लोग को में बताने वाली हूँ कि इस वीषर गर्मी से अपने गुलाब के पौधों को बचाने के लिए किस तरीके से हमें अपने पौधों की देखवाल करनी है और कौन सा फटलेजर किस तरीके से पौधों में डालना है तो देखे इस समय सबसे पहला का जो आपको अपने गुलाब के पौधों को पर खणना है वो है पानी का आपको विशेज ध्यान रखना है इस समय पौधों में पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए चाहे आपको दोवार वाटरिंग करनी पड़े सुवह और साम दूसरी बात जो कि इस समय सबसे ज पर सके ऐसा कर सकते हैं जैसे सुवह साम अपने पौधों को पानी देने जा रहे हैं तो वो इस प्रेयर करके ही पौधों को पानी दे देंगे तो दिन में जो ये तेज गर्मी पढ़ रही है गरम हवाय चल रही है इन हवाओ से इस तेज गर्मी से पौधे बच पाएंगे यानि कि पोदों को अच्छे से नहला दीजिए इनकी जो पत्या है उनकी उपर अच्छे से थंड़े पानी का सावरिंग कर दीजिए टैंक में जो गरम पानी हो जाता है दिन में वो पानी आपको नहीं लेना है जो ताजा पानी आ रहा हो थंडा पानी उससे पोदों को पर अ और फिर भी आप लोग देख लीजिए मेरे जो पोदे हैं कितने लस ग्रीन है एक भी पत्ती आपको पीली नजर नहीं आएगी तो इसका यही रीजन है कि मैं सुवह और साम अपने पोदों को अच्छे से जब मुझे लगता है कि पोदों में पानी की भी कमी नहीं है फिर मैं पोदों को अच्छे से हलका हलका सावरिंग कर देती हूं ठंडे पानी की जिससे कि पोदों को रायत मिलती है यानि कि पोदों को फ्रेसनेस सी ताजगी आ जाती है तो पोदे थोड़े खिल खिला उठते है तो इस तरीके से आप लोगों को अपने पोदों को पानी देना है जिससे कि आपके पोधे इस तेज गर्मी से बच पाएंगे चाहे आपके पोधे 5-6 गंटे की धूप में रखे हैं या फिर 3-4 गंटे की धूप में रखे हैं ये काम आपको अपने पोधों को पजरू करना है इसके बाद आप बात करते हैं next step की यानि कि इस समय हमें अपने प करता है वो थोड़ा देरी से वर्क करता है धीरे-धीरे मिट्टी में जा करके घुलता है तब वर्क करता है लेकिन ये जो लिक्ट वाला होता है ये पोधों में जा करके पोधों को इंस्टेंट वर्क करता है यानि कि पोधों में इंस्टेंट रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा तो यह आपको कितना लेना है एक लिटर पानी में एक एमेल सीविट को मिला करके अपने दो पोधो में आपको डाल देना है जैसे दस से बारे इंच के आपके पोट है उन दोनों में आधा आधा ये डाल देना है सीविट फटलैजर एक ऐसा फटलैजर है यह पो पोदो में कलियां बन जाती हैं लेकिन कलियां पीली होकर के गिरने लगती हैं जड़ने लगती हैं तो इसके इस्तमाल से पोदो के उपर जो कलियां बनती है वो प्रोपर तरीके से खिलने लगेंगी यानि कि कलियां गिरना बंध हो जाएंगी दूसरी बाद इस समय तेज गर पढ़ रही है गरम हवाई चल रही है तो पन्द्रे दिन में एक बाद अगर इसको हम पोधों में डालते रहेंगे तो पोधों की जड़ों को जलने से बचाएगा पोधे हमारे स्वस्त रहेंगे इसको इस्तमाल करने के भी कई तरीके हैं आप लोग डारेक्ट पोधों की दो एमेल सीवीट को मिला करके पोदों के उपर इस तरीके से अच्छे से 15 दिन में एक बार स्प्रेय कर देंगे आप बात करते हैं नेक्स स्टेप की तो देखिए गुलाब एक ऐसा पोधा होता है जिसको की समय समय पर हैवी फटलाजर यानि कि और गैनिक के साथ इन और गैन कि यानि कि केमिकल फटलाजर भी पोधे में हमें डालना पड़ता है पोधे के अच्छी ग्रोथ के लिए लेकिन इस समय बहुत ज़्यादा गर्मी पढ़ने की वज़े से कोई भी केमिकल फटलाजर हम अपने गुलाब के पोधे में नहीं डालेंगे तो इस समय जितना दो टुकडों को ले ली जिए और दोनु चीजों को एक लिटर पानी में हमने ढाल लिया है इसके बाद दिखिए यह है चाय की पत्ति यहां पर यह फ्रेस की पत्ति हम ले रहे हैं तो छोटी चम्माच जो होती है उससे एक चम्माच चाय की पत्तिकों भी हमम ले लेंगे साथ और भी बहुत सारे ऐसे पोशक तत्क पाए जाते हैं जो कि पोधों के अच्छी ग्रोथ के लिए पोधों में जादे फ्लावरिंग लेने के लिए या फिर इस समय जैसे वीशन गर्मी पढ़ रही है तो इस गर्मी से पोधों को राहत दिलाने के लिए काफी हेल्प करता है दूसरी चीज जो संतरे के चिलकों को हमने लिया है इस से मिट्टी होती है क्योंकि गुलाब के पोदों को हमने थिस्में बहुत अच्छी मात्रा में मिल जाता है जो कि पोधों की ग्रोध करने में बहुत these में बहुत सारे मिट्टी का जो pH लेवल रहता है उसको ये बैलेंस करके रखेंगे तो देखे इनको देना किस तरीके से है हमने इनको च्छान लिया है यह लगवा आदा लीटर फटलाजर हुआ है इसको हम दो लेटर पानी में मिलाएंगे अगर केले के छिलकों का ही हम फटलाजर बना करके देते तो उसको हम डाइरक्ट दे सकते थे क्योंकि बिल्कुल ओर्गैनिक है लेकिन यहां पर हमने जैसे चाय की पत्ति और संतरे के छिलकों को यह डाला था इसलिए इसको हम डेजॉल्व करके लेंगे एक बात और यहां पर आपको ध्यान रखनी है कोई भी केले का संतरे क सावुच छिलका डायरेक पोदो की मिट्टी में नहीं जाना चाहिए या तो आप लोग इस तरीके से इन छिलकों को भिगो करके फोटलाजर बना करके पोदो में डालिए या फिर इन चीजों को धूप में सुखा करके मिक्सी में पीक्स करके इनका पाडर बना करके पोदो की मिट्टी में 15 दिन में एक बार 10 इंच का अगर आपका पोट है तो दो चम्मट डाल दीजिए क्योंकि ये चीजे ओर्गैनिक है 12 इंच का पोट है तो उसमें लगवग एक मुठी या दो से तीन चम्मट डाल दीजिए तो देखे इसको देने से पहले पोदो की इस तरीके से हलकी हलकी सी हमें गुड़ाई कर लेनी है गुड़ाई करने के बाद ही ये फटलाइजर हमें देना है एक बात और आपको द्यान रखनी है जब भी कोई भी फटलाइजर पोदो में हम डालते है तो हमेशा पोदो की जो मिट्टी है उसमें अलकी सी नमी होने चाहिए देखे इस तरीके से बहुत जादा सूखी हुई मिट्टी नहीं होने चाहिए तो देखे कितना कितना हमको डालना है इस तरीके से भर भर के लगवग एक एक लीटर यानिके जितना आपके पोदो माए उतना आप लोग इसको डाल दीजिए क्योंकि बिलकुर ओर्गैनिक है तो थोड़ा सा कम जादा भी अगर हो गया तो घवराने की कोई बात नहीं है तो देखे ये मेरे दददस इंच के पोट है इनमें लगवग एक लीटर फट लैजर को आया है इनको आपको देना कितने दिन बाद है देखे इस समय 12 दिन बाद या 15 दिन बाद एक बार अपने पोदों में इनको डालते रहे है आप लोग मेरे पोदों को देखे कितने लस वाल कीजिए तो आपके भी पोदे हेल्दी बने रहेंगे स्वस्त बने रहेंगे तो जली दोस्तों आज की जानकारी आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू कर दीजिए चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलत ने हैं किसी नेक्ट वीडियो में नेक्ट टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई हैपी गार्ट